यूँ तो आपने अपने जीवन में लेदर से बनी हुई चीजों का इस्तमाल खूब किया होगा जैसे पर्स, बैग, बेल्ट आदी लेकिन क्या आपने कभी फ्लेदर से बनी हुई किसी चीज का इस्तमाल किया है? नहीं न, आज इस वीडियो में हम आपको इसी फ्लेदर के बारे में बताएंगे दरसल में यह फ्लेदर बनाया गया है भारती मंदिरों में चढ़ने वाले फूलों से जी, लेदर के बजाए फ्लेदर बता दें कि फ्लेदर से बने पर्स, जर्मनी, फ्रांस, इटली, यूके वा नीदरलेंड समेद दुनिया भर के कई देशों में इस्तमाल किये जा रहे हैं बड़े पैमाने पर ये पर्स बनाये जाने के बाद अब फ्लेदर से जैकेट का भी उत्पादन शुरू कर दिया गया है पता दें कि पूरे रीजिनल कॉलेज से बीटेक और सिमबोसिस इंस्टिटूट और बिजनस मेनेजमेंट से इनोवेशन विशे में सनातकोत्तर करने वाले अंकित अगरवाल ने इस फ्लेदर की खोज की है फूलों से बने और लेदर जैसी गर्माहट देने के कारण ही इसे फ्लेदर नाम दिया गया है अंकित बताते हैं कि IIT के छात्र छात्राओं की तीम के साथ मिलकर उन्होंने एक स्टार्ट अप स्थापित किया था दो साल तक IIT कानपूर की अत्याधुनिक प्रयोग शाला में कई प्रयोग करने के बाद यह फ्लेदर उन्होंने बनाया उनके इस उत्तात को People for the Ethical Treatment of Animal यानि की पीटा ने भी प्रमालपत्र दे दिया है इसके अलावा Institute for Industrial Research and Toxicology ने भी इसे अप्रूव कर दिया है इस अप्रूवल से इस पस्ट है कि यह तुचा के लिए काफी मुफीद है अंकित को अपने शोध के लिए Young Entrepreneur के अलावा 10 Fellowship समेट कई एवार्ड प्राप्थ हो चुके हैं उनकी इस टीम में देश भर की IIT से पढ़े हुए छात्र छात्राएं शामिल हैं अंकित बताते हैं कि गेंदावा गुलाब समेट अन्य फूलों में एंजाइम मिलाकर फ्लैदर तयार कर लिया जाता है इसमें 70% भाग गेंदी के फूल का होता है Symbiotic Relationship of Bacterial Culture की प्रक्रिया से गुजार कर इसे बनाया चाता है यह प्रक्रिया इस प्रकार की होती है कि जब फूलों में संगल और Symbiotic Bacteria यानि एंजाइम मिलाय जाते हैं तो फूलों के पोशकतत्व मिलने से यह तेजी से बढ़ते हैं और यह फ्लैदर का रूप ले लेते हैं यह क्रिया बायो रियक्टर में कराय जाती है विदेश में जब इसकी जाच हुई तो यह पाया गया कि यह लेदर की तुला में कहीं जादा कर्म भी है बता दी कि इसे अब तक चार पेटेंट मिल चुके हैं रोजाना 3700 किलो फूलों से फ्लैदर की 4 बाई 4 फीट की 1200 शीटें बनाई जा रही है बता दी कि लेदर की अफेक्षा फ्लैदर का उत्पादन 6 गुना अधिक तेजी से किया जा सकता है इसी वज़े से वैग्यानिकों का ऐसा मानना है कि यह फ्लैदर जल्द ही लोगों की पहली पसंद बनकर भी उबर सकता है इस वीडियो में इतना ही मेरा नाम है उत्गर्ष के आमरे के पीछे थे रवींदर ची अगर आपको यह वीडियो पसंद आया तो हमारे फेस्बुक पेज़ पर लाइक करें और यूट्यूब पर सब्सक्राइब करें